दोस्तों, पिछले तीन चार दिनों से फिलिस्तीन और Israel पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बना हुआ है। इस पे तुर्की, पाकिस्तान, अमेरिका, यूएई, सऊदी अरेबिया और जैसे दीगर बड़े ममालिक रिएक्शंस दे रहे हैं, बयानात दे रहे हैं। आखिर इसके पीछे की पूरी कहानी क्या है, आइए आपको डिटेल में बताते हैं। बात दरअसल यह है कि पिछले सात मई जुमे के रोज़ Israeli पुलिस ने मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ रहे नमाजियों के साथ मारपीट की है, उनके साथ बुरा सलूक किया है, औरतों और बच्चों को भी मारा पीटा गया है। इसके अलावा मस्जिद की ज़बरदस्त तरीके से बेहुरमती की गई है, तोड़ फोड़ की गई है, मस्जिद में ग्रेनेड फेंके गए हैं। ये तो सिर्फ एक खबर है, लेकिन इस खबर के पीछे कई सारी खबरें हैं और कई सारे सवाल हैं कि आखिर Israeli पुलिस मस्जिद में क्यों घुसी, मुसलमान क्यों प्रदर्शन कर रहे हैं और Israel क्या चाहता है, मुसलमान क्या चाहते हैं, फ़िलिस्तीनियों का मसला क्या है। तो ये सब कुछ मैं आपके सामने बताने वाला हूँ। इससे पहले गुजारिश आपसे ये है कि अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह के वीडियो बनाते रहते हैं। बगल में घंटी का निशान बना होगा, उसको दबा दीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ फ़ौरन इसकी जानकारी मिल जाए। अब आइए मुद्दे पर आते हैं। इससे पहले कि हम आपको तमाम अपडेट्स दें, आइए आपको सबसे पहले ये दिखाते हैं कि दरअसल ये जो पूरी कहानी हो रही है, पूरा एपिसोड हो रहा है, वो किस जगह पर हो रहा है और क्यों हो रहा है। तो सबसे पहले अगर आप वर्ल्ड मैप पे जाएंगे, ये पूरी दुनिया का नक्शा है। इस दुनिया के नक्शे में यहाँ पर Israel है, ये देखिए यहाँ पर Israel है और Israel ही में एक जगह है Jerusalem. हालांकि Jerusalem जो है वो Israel को भी बिलोंग नहीं करता है, आ, लेकिन चूँकि Israel इस वक्त उस पर कब्ज़ा किए हुआ है तो उसको Israel ही के कब्ज़े में माना जा रहा है। तो फ़िलहाल Israel ये दिख रहा है और Israel में Jerusalem दिख रहा है और Jerusalem ही में एक जगह है sheikh jarrah के नाम से। sheikh jarrah उसके बिल्कुल पड़ोसी में है Jerusalem के। सबसे पहले हम आपको Jerusalem के बारे में थोड़ा सा बता दें, फिर sheikh jarrah पे आएंगे और ये बताएंगे कि दरअसल sheikh jarrah में क्या वाक़या हुआ था और किस वजह से Jerusalem पे हमला किया गया और Jerusalem पे कहाँ पर हमला किया गया। तो Jerusalem पे अगर आप देखेंगे तो al Aqsa mosque पे हमला किया गया है। देखिए, जहाँ तक मस्जिद अक्सा का सवाल है तो ये मस्जिद अक्सा ही सिर्फ यहाँ नहीं है, बल्कि यहाँ ये एक ऐसी जगह है, ये पूरी दुनिया के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट प्लेस है। अब मैं आपको बताऊं कि ये देखिए, ये मस्जिद अक्सा है, यहीं पर ये मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस है। ये देखिए, ये मस्जिद अक्सा है, डोम ऑफ रॉक है, ये एरिया मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो वेस्टर्न वॉल दिख रहा है, ये देखिए, ये जो दीवार दिख रही है, ये यहूदियों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहीं पर चर्च ऑफ होली सपलकर है, ये देखिए चर्च ऑफ होली सपलकर, ये क्रिश्चियनिटी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप देखिए कि यहूदी, मुसलमान और ईसाई, ये तीनों कम्युनिटी के लिए ये एरिया सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट एक डेढ़ किलोमीटर का जो एरिया है। अब ये क्यों है तीनों के लिए, मैं आपको थोड़ा सा डिटेल बता देता हूँ। ये देखिए, al Aqsa mosque जो है, सबसे पहले मुसलमानों के ताल्लुक से मैं बता दूं कि al Aqsa mosque यानी जिसको मस्जिद अक्सा बोलते हैं, ये इस्लाम में तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस है। सब, अगर मस्जिद हराम की बात करें यानी खाने काबा, मस्जिद नबवी और तीसरे नंबर पर मस्जिद अक्सा है। ये तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहीं पर बगल में डोम ऑफ द रॉक है, जिसको बोलते हैं, ये देखिए ये है, कुछ इस तरीके से दिखता है। ये है डोम ऑफ द रॉक, ये कुछ इस तरीके से दिखता है। बाद लोग गलतफहमी में इसी को मस्जिद अक्सा समझ लेते हैं, हालांकि मस्जिद अक्सा ये नहीं, मस्जिद अक्सा ये है। ये इस तरीके से मस्जिद अक्सा दिखता है। दरअसल नमाज़ यहाँ पर होती है, मस्जिद अक्सा में नमाज़ होती है, नमाज़ यहाँ नहीं होती है। यहाँ तो ये एक, एक मोन्यूमेंट है, यहाँ पर यहीं से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज को गए थे। ये जो डोम दिख रहा है, ये जो गोल्डन कलर का, उसी के नीचे वो पत्थर रखा हुआ है जिस पत्थर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंप मार के यानी मेराज को गए थे और अल्लाह ताला से बातें की थी, वो प्रिजर्व करके रखा गया है। तो और ये जो पूरा एरिया है ये पहाड़ी पर स्थित है, ये पूरा, इसीलिए इसको टेम्पल ऑफ माउंट बोलते हैं। अब ये मुसलमानों की साइट है, यानी यहाँ पर मुसलमानों के दो प्लेस हैं, एक डोम ऑफ द रॉक यानी जहाँ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज को गए थे, और दूसरा मस्जिद अक्सा यहाँ जहाँ यानी जहाँ मेराज से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबियों की इमामत की थी और यहाँ नमाज़ पढ़ाई थी। तो यही वजह है कि यहाँ नमाज़ होती है, इस जगह पर नमाज़ नहीं होती है। अच्छा, अब आते हैं यहूदियों के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर यहूदियों का बहुत पवित्र स्थान, बल्कि सबसे पवित्र स्थान है, जिसको वेस्टर्न वॉल बोलते हैं। ये वेस्टर्न वॉल क्यों बोलते हैं बेसिकली, दरअसल मैं अगर इसका फ़ोटो दिखा दूँ आपको तो दरअसल फ़ोटो उसका कुछ यूँ दिखता है, ये देखिए। अभी देखिए ये वेस्टर्न वॉल है। अब ये वेस्टर्न वॉल, वॉल मतलब बेसिकली दीवार है और वेस्टर्न माना होता है मगरिबी दीवार यानी पश्चिमी दीवार। अब ये थोड़ी सी हिस्ट्री में आपको इसके बारे में बता दूं कि दरअसल ये जो अगर आप देखेंगे, ये जो वेस्टर्न वॉल है, ये जो मगरिबी दीवार है, जो पश्चिमी दीवार है, ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम एक पैगंबर हुआ करते थे, उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक इमारत बनाई थी, उसको हैकल सुलेमानी कहते हैं। और हैकल सुलेमानी को आज से लगभग 2000 साल पहले रोमियो ने डिस्ट्रॉय कर दिया था, यानी Jerusalem ही को डिस्ट्रॉय कर दिया था, तो हैकल सुलेमानी भी डिस्ट्रॉय हो गया था। लेकिन उसकी सिर्फ एक दीवार बची थी और वो पश्चिमी दीवार बची थी, यानी वेस्टर्न वेस्टर्न वॉल बची थी, मगरिबी दीवार। तो उसी को आज यहूदी जब दोबारा से वो आए हैं यहाँ पर, यानी Jerusalem में, और वहाँ आने के बाद इन्होंने इसको प्रिजर्व कर दिया, इनको महफूज कर दिया। उनका ये मानना है कि पैगम्बर सुलेमान अलैहिस्सलाम की सिर्फ एक ही निशानी बची हुई है, ये एक दीवार के रूप में। तो ये हमारे लिए बहुत अफसोस का मकाम है, इसीलिए वो यहाँ आकर के रोते हैं और इसी वजह से इसको वेलिंग वॉल भी बोलते हैं। वेलिंग मतलब वेल करना, रोना, रोना धोना, उसको वेल इंग्लिश में कहते हैं, वेल करना। और इसको उर्दू में दीवार गिरिया बोलते हैं, यानी रोने धोने वाली दीवार। तो बेसिकली वो अफसोस में यहाँ आकर के रोते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ हमारे मंदिर की, यानी हमारे इबादतगाह की सिर्फ एक ही निशानी बची हुई है। अच्छा, ये देखिए, अगर इस तस्वीर में आप अगर आप ढंग से देख पाएँ तो ये देख सकते हैं, ये डोम ऑफ द रॉक है और ये मस्जिद अक्सा है। ये देखिए, ये al Aqsa mosque है और यहीं से थोड़ी दूर पर ये डोम ऑफ द रॉक है और ये है वेस्टर्न वॉल। अब देखिए, ये तीनों साइड से एक के ऊपर एक हैं कि मुसलमान और यहूदी चाह करके भी इसको आपस में बांट नहीं पा रहे हैं, तो मजबूरन इनको अपने वर्शिप प्लेसेस इसको शेयर करने पड़ रहे हैं। और ये एक लकड़ी का एक पुल दिख रहा होगा आपको, ये देखिए, इस लकड़ी के पुल से मुसलमान जाते हैं और सीधे सीधे इस पहाड़ी पर चढ़ जाते हैं और यहाँ पर मस्जिद अक्सा चले जाते हैं और यहाँ पर डोम ऑफ द रॉक पे चले जाते हैं, यानी हरम शरीफ पे चले जाते हैं। और यहूदी जो होते हैं वो यहीं पर सिर्फ रहते हैं और यहीं पर, ये देखिए, यहीं पर इबादत करते हैं और अपनी पूजा पद्धति जो कुछ भी करते हैं। अभी देखिए इतनी गैदरिंग होती है उनकी।
उनके जो त्यौहार होते हैं योम किपुर का के मौके पर वो बहुत ज़्यादा गैदरिंग होती है। तो यहाँ पर आपने जान लिया कि यहाँ पर मुसलमानों का पवित्र स्थल है मस्जिद अक्सा और डोम ऑफ रॉक के रूप में, और वेस्टर्न वॉल के रूप में यहूदियों का पवित्र स्थल है। और यहीं से थोड़ी दूर पर, लगभग आधा एक किलोमीटर की दूरी पर होगा, यहाँ पर एक चर्च है जो क्रिश्चियनिटी का सबसे पाइस चर्च माना जाता है, जिसको चर्च ऑफ होली सपलकर बोलते हैं। अगर आप इसको हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये चर्च ऑफ होली सपलकर है। ये क्रिश्चियन का ये मानना है कि ईसा अलैहिस्सलाम यहीं पर क्रूसीफाइड किए गए थे और यहीं पर वो रिसरेक्ट होंगे, यानी दोबारा से वो आएंगे, मबूस होंगे जिसको कहते हैं। तो कुल मिलाकर के ये क्रिश्चियनिटी के लिए सबसे ज़्यादा पाइस और पवित्र स्थल है। ये उसका डोम है, ये होली सपलकर के बाहर का एरिया है और ये होली सपलकर के अंदर का एरिया है, ये अंदर का एरिया है। तो अब आप देखिए कि ये मुसलमानों के लिए, ईसाइयों के लिए और यहूदियों के लिए ये जो एक से दो किलोमीटर का जो एरिया है Jerusalem में, ये इस एरिए में, इस इलाके में, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और यही वजह है कि ईसाई, यहूदी और मुसलमान ये तीनों इस जगह को छोड़ने के मूड में नहीं है किसी भी सूरत में। यही वजह है कि ये जो Jerusalem है वो इंटरनेशनल प्रॉपर्टी है, ये किसी को मान्यता नहीं है कि ये किसकी जगह है। हालांकि यहूदियों ने कब्जा कर रखा है लेकिन कोई मान्यता नहीं दे रहा है। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि इसी Jerusalem में हंगामा बपा है इस वक्त और पूरी दुनिया की इस वक्त नज़र है, यानी पूरी दुनिया कह लीजिए कि पूरी दुनिया इस पर टकटकी लगाए हुए नज़र दे, देख रही है। आपको मैं बताऊं कि पूरी दुनिया से इस पर रिएक्शंस आ रहे हैं। यूनाइटेड नेशन हो गया, चाहे वो राब्ते आलम इस्लामी हो गया, चाहे वो ओ आई सी हो गया, या पाकिस्तान हो गया, तुर्की हो गया, यूनाइटेड ने यूनाइटेड नेशन हो गया, अमरीका हो गया, यू ए ई हो गया और कई सारे देश, यानी कह सकते हैं पूरी दुनिया इस पर रिएक्शन दे रहा है। मैं आपको कुछ ट्वीट्स दिखाता हूँ, अगर आप देखें तो ये देखिए, ये पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने ट्वीट किया है कि इंसानियत की तमाम हदूद और आलमी कवानीन पामाल करते हुए खुसूसन रमज़ान मुबारक के दौरान इसराइली फ़ौजियों के क़िबले अव्वल यानी मस्जिद अक्सा में अहल फ़िलिस्तीन पर हमले की शदीद मजम्मत और अहल फ़िलिस्तीन की हिमायत का इयादा करते हैं। आलमी बिरादरी फ़िलिस्तीनी अवाम और उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी तदबीर करे। ये देखिए इमरान खान का ट्वीट है। इसी तरह से रजब तैयब अर्दगान ने भी ट्वीट किया है। आप ये देखिए, we strongly condemn Israel's heinous attack against the first Qibla al Aqsa mosque that are unfortunately being carried out every Ramadan. As Turkey we will continue to stand by our Palestinian brothers and sister in all circumstances. इन्होंने अरबिक में भी ट्वीट किया है। इन्होंने लिखा है, नुदीन बिशिद्दतिल एतदाआत अस्साफ़िरत अल्लती तक़ूमु बिहा Israel तजाहु क़िबलतना अल-ऊला अल-मस्जिद अल अक्सा फ़ी कुल्लि रमज़ान मअल असफ़। यानी ये कहना ये चाह रहे हैं कि मतलब रमज़ान के हर महीने में Israel इस तरह की हरकतें करता है, उसके हम शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं क्योंकि मस्जिद अक्सा हमारा क़िबले अव्वल है, यानी पहला क़िबला है। उसके बाद उन्होंने लिखा है, वनहनु फ़ी तुर्किया सनुवासिल अल-वक़ूफ़ बिजानिब इख़वातिना अल-फ़िलिस्तीनी फ़ी जमी अल-अहवाल वज़्ज़ुरूफ़। यानी इसका मतलब ये है कि तुर्की हर हाल में फ़िलिस्तीनी भाई बहनों के साथ खड़ा हुआ है। तो उन्होंने अरबी में भी ट्वीट किया है और इंग्लिश में भी ट्वीट किया है और ये शायद हाँ ये टर्किश में भी उन्होंने ट्वीट किया है। चूँकि टर्किश मुझे नहीं आती है तो इसलिए मैं इस ट्वीट को ना पढ़ सकता हूँ ना समझ सकता हूँ। अब आइए देखते हैं कि यूनाइटेड नेशन ने भी इस पर ट्वीट किया है। यूनाइटेड नेशन ने लिखा है, we call on Israel to immediately halt all forced evictions. यानी हम इजरायली हुकूमत से गुजारिश करते हैं कि वो फौरी तौर पर जो अभी वो खाली करा रहा है फ़िलिस्तीनियों को ज़बरदस्ती, उसको फौरी तौर पर बंद करे। इसके अलावा ओआईसी ने भी ट्वीट किया है। हालांकि ओआईसी का ट्वीट बहुत देर आया। ये आप देखिए कि आज 10 तारीख को ओआईसी का ट्वीट आया है, जबकि ये 7 तारीख की घटना है। ओआईसी एक संगठन है जिसको ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन उसको बोलते हैं, आ, लेकिन ये बस बराए नाम है। ये कंडम उसने खाली किया है, कंडम इस तौर पर किया है, ये देखिए इसने लिखा भी है, the Organisation of Islamic Cooperation OIC upon the request of State of Palestine will on eleventh of May 2021 convene an emergency meeting of permanent representative to discuss the escalating hashtag Israel aggression in the Al Quds. यानी इस तरीके से उन्होंने लिखा है कि जो स्टेट ऑफ पैलेस्टाइनियन की रिक्वेस्ट पे उन्होंने इमरजेंसी मीटिंग बुलाई है 11 मई 2021 को, और उसके साथ फिर परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के साथ डिस्कस करेंगे इस सिलसिले में। तो ये देखिए ये ओआईसी का किरदार है। हालांकि ओआईसी को मैं तो बिल्कुल बे, बेकार समझता हूँ, ये किसी राय कोई ऑर्गेनाइजेशन है। थोड़ा सा मैं आपको ओआईसी के बारे में बता देता हूँ ब्रीफली कि दरअसल ये ओआईसी है क्या चीज़। ओआईसी का गठन हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1969 में हुआ था। और 1969 में हुआ क्यों था, उसके पीछे की कहानी जो है, ये जो डोम ऑफ रॉक दिख रहा है, ये उन्नीस सौ उनहत्तर में उसने मतलब इसके सेंट्रल डोम के नीचे ही सेंट्रल हॉल में उसने क्या कर दिया था, आग लगा दी थी। आ, उसके आग लगाने के बाद ही पूरा चारों तरफ से हंगामा फैल गया। ये देखिए उस दौर की तस्वीर आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो ये असल में एक ऑस्ट्रेलियाई नागरिक था, यानी ऑस्ट्रेलिया का रहने वाला था। फिर वो Jerusalem में आ गया था, फिर बाद में इसको पागल घोषित कर दिया गया है। मतलब इतना आ, ये इंटरनेशनल कवानीन है कि एक ऐसे व्यक्ति को पागल घोषित कर दिया गया आ, जो कि इतना बड़ा हीनियस क्राइम कर चुका हो। इसी घटना के होने के बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में ओआईसी का गठन हुआ था और ओआईसी का मकसद ही था कि मुसलमानों के जितने हुकूक हैं वो उसको प्रिजर्व करना, यानी उनके हुकूक की खिलाफ वर्जी ना होने पाए, इसी वजह से उसका गठन हुआ था। लेकिन आप देखिए कि ओआईसी कितना ज़्यादा हुकूक की पासदारी करता है, ये किसी से ढका छुपा नहीं है। और इसका हेडक्वार्टर जो है वो सऊदी अरब के जद्दा में है और ये सऊदी अरब इसका कह, कह सकते हैं करता धरता है। इसमें इसमें टोटल सत्तावन कंट्रीज़ हैं, जिसमें से लगभग चालीस देश ऐसे हैं जो मुस्लिम देश जिसको कहलाते हैं, और उसमें से बाकी सत्रह जो कंट्रीज़ हैं वो ऐसे देश हैं जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत है, या कुछ ऐसे देश हैं जैसे रशिया हो गया, थाईलैंड हो गया, उसमें मुसलमानों की अक्सरियत नहीं भी है, लेकिन उसके बावजूद भी उनको ऑब्जर्वर के तौर पर उसमें शामिल कर लिया गया है। तो टोटल इसमें सत्तावन कंट्रीज़ इसमें शामिल हैं। हालांकि 2019 में इंडिया से सुषमा स्वराज को भी बुलाया गया था गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पर, जिसकी पाकिस्तान ने बड़ी कड़ी शब्दों में निंदा की थी, तो पाकिस्तान ने एक तरीके से उसका बाइकआउट किया था। और इसका जो पहला इजलास हुआ था वो मराकश, यानी जिसको इंग्लिश में मोरक्को बोलते हैं, मोरक्को में हुआ था। वहाँ क्या एक शहर है रबात, वहाँ पे हुआ था। तो ये कुल मिला करके इसके लगभग बावन साल हो गए हैं, लेकिन ये बावन साल में पूरी तरीके से ये बेकार साबित हुआ है।
ये तीन चार दिनों के बाद में आकर के इसको समझ में आए कि इस पर कोई बात कहनी चाहिए, जब चारों तरफ से प्रेशर इस पर पड़ा है तब। अब आइए देखते हैं कि एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इस पर क्या कहा है, क्योंकि मैंने जैसा कि बताया कि पूरी दुनिया से इस पर प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल जो एक इंटरनेशनल इदारा है और इंसानी हुकूक की पामाली के ताल्लुक से वो बातचीत करता है, यानी किसी के ह्यूमन राइट्स का वायलेशन ना हो उसके ताल्लुक से बात करता है। तो उसने भी लिखा है कि stop violation in occupied East Jerusalem, यानी उसने Israel से कहा है कि जो east Jerusalem आपने ऑक्यूपाइड किया है वहाँ आप जो तांडव मचा रहे हैं उस तांडव मचाने को बंद कर दीजिए। इसके अलावा राब्ता आलम इस्लामी ने भी अपना एक फ़र्ज़ निभाया है, आ, कुछ लिख करके आ, पूरा एक ख़त लिखा है। उसके अलावा मैं आपको बताऊं कि अमेरिका ने भी इस पर चिंता जताई है, यूएई ने भी चिंता जताई है। आपको मैं बता दूं कि यूएई ने जब Israel के साथ टाई अप किया था, उसका क्लोज अलाई बना था। हालांकि यूएई का ये तर्क था कि हम Israel के साथ अच्छे ताल्लुकात करके मुसलमानों के हक़ की बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल तो कुछ लगता दिखाई नहीं दे रहा है सिवाय कंडम करने के, यानी सिर्फ मजम्मत कर लीजिए, निंदा कर लीजिए, कड़ी निंदा कर लीजिए, इसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते Israel का। मैं यहाँ आपको कुछ हिपोक्रेट, मुनाफिक और पाखंडी लोगों की तस्वीरें दिखाना चाहता हूँ। इसमें आप इनको पहचानते होंगे, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ये हर एक बात पे ट्वीट करते हैं और ट्वीट करने के साथ साथ ये अपने अरब देशों से बहुत अच्छे ताल्लुकात बताते हैं और जब अरब देशों में ये जाते हैं तो इनका बहुत भव्य स्वागत होता है। लेकिन पिछले तीन चार दिनों से पूरी अरब दुनिया में तांडव मचा हुआ है और Israel और फ़लस्तीन एक दूसरे के साथ उलझे हुए हैं। फ़लस्तीनियों के साथ Israel लगातार नाइंसाफ़ी पे नाइंसाफ़ी करता जा रहा है, ज्यू सेटलमेंट करता जा रहा है और ये भाई साहब मुंह में दही जमाए बैठे हैं, एक लफ्ज़ बोलने के मूड में नहीं है। इनको आप क्या कहेंगे? इनको पाखंडी नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? और दूसरे नंबर पर हमारे ये पाखंडी हैं बराक ओबामा जी, आप इनको तो जानते ही होंगे, ये अमेरिका के प्रेसिडेंट रह चुके हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि फ़िलहाल तो ये प्रधानमंत्री नहीं हैं अमेरिका के, तो हम इनसे क्यों उम्मीद कर रहे हैं कि ये किसी तरह की कंडेम करेंगे और किसी तरह की बातचीत करेंगे मुसलमानों के ताल्लुक से या Israel के ताल्लुक से। तो बात दरअसल ये है कि अभी जब पिछले साल 25 मई को जब जॉर्ज फ्लाइड की हत्या हुई थी तो इन्होंने उस पर कमेंट किया था। तो जब जॉर्ज फ्लाइड की हत्या पर आप कमेंट कर सकते हैं तो यहाँ पर एक धर्म धार्मिक स्थल पर और ख़ास तौर से वहाँ क्रिश्चियनिटी का एक बहुत ही बड़ा मकाम है, वहाँ पर चीज़ें हो रही हैं, इतनी बड़ी मिस हैपनिंग हो रही है, इतना सब तांडव मच रहा है, आप इस पर कमेंट नहीं कर सकते हैं। और ये मोहतरमा मलाला यूसुफज़ई हैं, ये पाकिस्तान के रहने वाली हैं, आपको पता होगा, इनको नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है और इनको भी नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है, यानी बराक ओबामा को भी नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है और इनको नोबेल प्राइज़ फॉर पीस मिला हुआ है। अब सोचिए कि ऐसे ऐसे लोगों को नोबेल प्राइज़ दिया गया है जो भी एक लफ्ज़ बोलने के मूड में नहीं है, किसी के खिलाफ जुल्म हो रहा है, किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। मैं मलाला यूसुफज़ई को कटघरे में क्यों ला रहा हूँ? क्योंकि इनका जो आप ट्वीट देखिएगा, ये इन्होंने ट्वीट किया है काबुल के ताल्लुक से। इन्होंने लिखा है, in Kabul terrorist committed a horrendous attack on school children, most of them are girls.
The escalation of terrorism is alarming for peace and democracy in Afghanistan. इनको यहाँ पर टेररिस्ट अटैक लग रहा है, लेकिन फ़लस्तीन में al Aqsa mosque में जो Israeli police ने टेररिस्ट के तरीके से वहाँ अटैक किया है वहाँ मुसलमानों पर और नमाज़ पढ़ने वाले लोगों पर, ये इनको दिखाई नहीं दे रहा है। ये इनकी हिपोक्रेसी है। इसी वजह से मैंने इनको हिपोक्रेसी की कैटेगरी में लाया है और इनको मैंने हिपोक्रेट कहा है। ये देखिए, हम रिकॉर्ड ही कर रहे थे, अभी सैंतीस सेकेंड हुआ है, मलाला यूसुफज़ई का ट्वीट आ गया। तो अब जाकर के इनको भी समझ में आया। बहरहाल अब इनको हमने पाखंडी कह ही दिया है तो अब कह ही दिया है। इस तस्वीर में मैं आपको क्लियर करके दिखाता हूँ कि यहाँ पर मुसलमान, यहूदी और क्रिश्चियन यानी ईसाई, ये तीनों इस एरिया में इतनी ज़्यादा दिलचस्पी क्यों लेते हैं और तीन बड़े मज़ाहिब, दुनिया के तीन बड़े धर्मों के लिए ये एरिया सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। तो दरअसल सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि ये जो एरिया है, ये इतना जो एरिया है ये मुसलमानों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब उसमें से इसको हम दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, यानी दो दो कर देते हैं। एक हम कर देंगे जिसको हम बोलते हैं al Aqsa mosque, ये है al Aqsa mosque और ये है डोम ऑफ रॉक, ये पूरा मुसलमानों का एरिया है। इसके अलावा ये एरिया जो है ये यहूदियों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहीं पर वेस्टर्न वॉल है। ये देखिए, ये है वेस्टर्न वॉल। ये देखिए यहाँ जहाँ पे मैं मैं ये इसको कर रहा हूँ, ये ईसाइयों के लिए सबसे ज़्यादा पवित्र स्थल है। तो इस हवाले से देखा जाए तो क्रिश्चियनिटी के लिए, जुडाइज़म के लिए और इस्लाम के लिए, यानी तीनों के लिए ये जो एरिया है, ये पूरा एरिया है, ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। यही वजह है कि इस एरिया में जब भी कोई घटना होती है तो पूरी दुनिया की नज़र इस पर आ जाती है। और अभी फ़िलहाल जो घटना हो रही है वो यहाँ पर हो रही है, यानी इस मस्जिद में हो रही है। अब सवाल यह है कि यहाँ पर यह घटना हो क्यों रही है, इसके पीछे की वजह क्या है? Israeli police ने मुसलमानों की मस्जिद में घुस करके जाकर हमला क्यों कर दिया है, उसकी वजह क्या है उसके पीछे? तो इसका जवाब यह है कि दरअसल ये पिछले दस दिनों से फ़िलिस्तीनी मुसलमान लगातार प्रदर्शन कर रहे थे Israel के ख़िलाफ़, क्योंकि Israel जो है वो east Jerusalem में एक जगह पर है जिसका नाम है sheikh jarrah. उस sheikh jarrah इलाके में, यानी Jerusalem के यहाँ पे एक पड़ोस में थोड़ी दूर पे, यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये sheikh jarrah का इलाका, ये मैं अगर दिखा सकूँ तो, तो ये जो एरिया दिख रहा है ये sheikh jarrah एरिया कहलाता है। तो दरअसल इस एरिया में जो मुसलमान बसे हुए हैं उनको ज़बरदस्ती उनके घरों से निकाल करके यहाँ यहूदियों को बसाया जा रहा है। अब अगला सवाल यह है कि आखिर ये फ़िलिस्तीनी मुसलमान बड़े पैमाने पर प्रदर्शन कर क्यों रहे हैं? तो उसका जवाब यह है कि जब 1948 में Israel का बाज़ाब्ता क़याम हुआ था और इजरायली यहूदियों ने मुसलमानों के कई सारे घरों को कब्ज़ा कर लिया था और उनको उनको घरों से निकाल बाहर किया था, तो वो मुसलमान इधर उधर भटक रहे थे और भटकने के नतीजे में वो कहीं ना कहीं अपने आप को बेघर महसूस कर रहे थे। तो फाइनली उन्नीस सौ छप्पन में sheikh jarrah इलाके में फ़िलिस्तीनी मुसलमानों को यहूदी सरकार ने यूएन रिफ्यूजी एजेंसी के माध्यम से बसाया था, यानी उनको घर दिया था। लेकिन अब वही घर वो लोग खाली करा रहे हैं और ज़बरदस्ती कर रहे हैं, इसीलिए मुसलमान मुखालफत कर रहे हैं। हालांकि इस केस को कई बरसों पहले Israel के सुप्रीम कोर्ट में ले जाया गया और अभी वो सब केसेस पेंडिंग में हैं, चल रहे हैं। उसके बावजूद भी Israel के जो ज्यू सेटलर हैं वो अपना काम कर रहे हैं, मुसलमानों को वहाँ से हटा रहे हैं, इसराइली यहूदी बस्तियाँ वहाँ बसा रहे हैं और अपने तरीके से अपना एक सेटलमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा यहूदियों को यहाँ बसा दिया जाए, मुसलमानों को यहाँ से खदेड़ दिया जाए, भगा दिया जाए। ये उनकी पूरी कोशिश है। और यही कारण था कि पिछले दस दिनों से फ़िलिस्तीनी मुसलमान लगातार प्रदर्शन कर रहे थे। और आखिरकार जब जुमे का दिन आया सात मई को, तो लोग नमाज़ पढ़ रहे थे जुमे की और बाहर नौजवान प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन उस टाइम तो Israeli police ने कुछ नहीं किया, लेकिन उसके बाद रात को आकर के मस्जिद में घुस करके हमला कर दिया और औरतों को, बच्चों को, यानी सबको ज़ख्मी कर दिया। तो अब ऐसी सूरत में ये देखिए कि Israel की ये जो खुल करके बर्बरता सामने आ गई है, इसको लेकर के पूरी दुनिया ने आवाज़ उठा ली है और अब ऐसा लगता है कि Israel को बहुत प्रेशर का सामना करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ आपको एक नक्शा दिखाने जा रहा हूँ। उन्नीस सौ सैंतालीस से अब तक Israel और फ़िलिस्तीन का मैप अगर आप देखना चाहें तो ये देख लीजिए, उन्नीस सौ सैंतालीस यहाँ लिखा हुआ है और उन्नीस सौ सैंतालीस में अगर आप देखेंगे तो ये Israel का इलाका था, यानी जितना ये सफ़ेद सफ़ेद दिख रहा है ये Israel का इलाका है और जितना हरा हरा दिख रहा है ये सब मुसलमानों का, यानी फ़िलिस्तीनी मुसलमानों का इलाका है। लेकिन उसके बाद आप लगातार देखते जाइए तो Israel का इलाका बढ़ता चला गया, मुसलमानों का इलाका घटता चला गया। और आगे देखिए तो आप यहाँ पर और देख लीजिए कि यहाँ पर और भी घटता चला गया मुसलमानों का इलाका और Israel का इलाका और बढ़ता चला गया। उससे पहले हम थोड़ा सा और जाएं तो उन्नीस सौ सैंतीस में ये जितना इलाका हरा दिख रहा है ये फ़लस्तीन के कब्ज़े में था। ये सफ़ेद इलाका जो दिख रहा है ये यहूदी सेटलर्स थे, ज्यूज सेटलर थे। अब उन्नीस और पहले जाएं तो 1917 में देख लेते हैं, तो 1917 में ज्यू सेटलर बहुत थोड़े से थे और फ़िलिस्तीनी मुसलमान इतने में रहते थे, इतना ग्रीन सब दिख रहा है। मैं आपको 1917 से क्यों दिखा रहा हूँ? 1917 से इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि 1917 ही में बेलफोर डिक्लेरेशन हुआ था। आपको पता होगा कि 2 नवंबर 1917 को बेलफोर डिक्लेरेशन हुआ था, यानी कागजी तौर पर 1917 में ब्रिटेन सरकार ने यहूदियों को इस एरिए में आकर के सेटल होने की इजाज़त दे दी थी। और उसके बाद से उन्नीस सौ सैंतीस में बड़ी तादाद में आकर के यहूदी यहाँ पर इस एरिए में बसने लगे, यानी पूरी दुनिया से यहूदी यहाँ आकर के बसने लगे। आप देखिए 1917 से उन्नीस सौ सैंतीस यानी सिर्फ 20 साल में इतने एरिए से देखिए इतने एरिए पर इन लोगों ने कब्जा कर लिया, ऑक्यूपाई कर लिया। अब उन्नीस सौ सैंतालीस आते आते आप देखिए ये इस एरिया, ये जो एरिया पूरा ग्रीन दिख रहा था, इस एरिया पे पूरी तरह से कब्जा कर लिया। और उन्नीस सौ सैंतालीस आपको पता है उन्नीस सौ सैंतालीस के एक साल बाद उन्नीस सौ अड़तालीस यानी चौदह मई उन्नीस सौ अड़तालीस को Israel को बाज़ाब्ता तौर पर इस्टेब्लिश कर दिया गया वहाँ पर। और ठीक उसके एक दिन बाद यानी पंद्रह मई उन्नीस सौ अड़तालीस को अरब नेशंस और Israel के दरमियान बड़ी जंग हुई, लेकिन Israel चूंकि बहुत ताकतवर था, बहुत पावरफुल था, उसके पहले जो प्रधानमंत्री थे डेविड बेन गुरियन, उनको पता था कि हम एक ऐसी जगह पर बसने जा रहे हैं जहां चारों तरफ हमारे दुश्मन हैं, यानी इस्लामी कंट्रीज़ हैं, तो हमें वो छोड़ेंगे नहीं। यही वजह है वो पहले ही दिन से इतना ज़्यादा तैयारी करके आए थे और इतना ज़्यादा स्ट्रांग थे कि अब पहले ही दिन से उन्होंने बड़े बड़े देशों को हरा दिया था। आप सोच लीजिए कि कितना ज़्यादा Israel पावरफुल था और अपनी इस ताकत के नतीजे में ही Israel ने धीरे धीरे पूरे एरिया को ऑक्यूपाई करना शुरू कर दिया। अब आप देखिए उन्नीस सौ सड़सठ में जब लड़ाई हुई, जंग हुई थी, तो इस एरिया को और ज़्यादा ऑक्यूपाई कर लिया। अब ये देखिए थोड़ा सा जो एरिया बचा हुआ है।
ये गज़ा पट्टी का एरिया कहलाता है, यहाँ पर मुसलमान रहते हैं और यहाँ पर वेस्ट बैंक का एरिया है, ये यहाँ पर मुसलमान रहते हैं और Jerusalem में मुसलमान रहते हैं, बाकी और मुसलमान नहीं रहते हैं, ये बाकी सब पूरा यहूदी रहते हैं यहाँ पर। अब तक की अगर तस्वीर देखें तो Israel धीरे धीरे इतना ज़्यादा अपने लोगों को हर जगह सेटल कर रहा है कि अब यहाँ पर देखें, यहाँ सब छेद हो गया। पहले यहाँ पूरा भरा हुआ था, अब यहाँ सब सफ़ेद सफ़ेद दिखने लगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब सीधे सीधे ये हो गया कि ये जो सफ़ेद सफ़ेद जितनी इलाके हैं, यहाँ पर जो सफ़ेद सफ़ेद जो हैं, ये सब यहूदी बस्तियाँ यहाँ पर तो पहले ही से थी, यहाँ पर भी धीरे धीरे यहूदी बस्तियाँ बना दी गई। आपको मैं बताता हूँ कि दरअसल यहूदी ये कैसे सेटलमेंट करते हैं, ये हुकूमत की निगरानी में बाज़ाब्ता करते हैं और खाली जगह होती है या वहाँ को मुसलमान रह रहा होता है, उसको जा कर के मारपीट कर भगा देते हैं और वहाँ पर अपना मकान बना लेते हैं और उसको boundary घेर देते हैं। तो अब एक तरीके से मुसलमान रोते रहो, वैसे भी उनका कोई सुनने वाला नहीं है। तो कुल मिलाकर के ये कहें कि यहूदी धीरे धीरे इस तमाम एरिए को कब्ज़ा करने करने में लगे हुए हैं और धीरे धीरे वो एक तरीके से Jerusalem पे भी कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहे हैं और एक दिन ऐसा आ जाएगा कि Jerusalem पे भी वो पूरी तरीके से कब्ज़ा कर लेंगे। हालांकि कब्ज़ा तो कर चुके हैं, लेकिन दुनिया ने उसको रिकग्नाइज़ नहीं किया है और डर है कि एक दिन दुनिया उसको रिकग्नाइज़ कर लेगी और ये जो temple mount है उसको वो कब्ज़ा कर लेंगे, मस्जिद अक्सा को शहीद कर देंगे, हैकल सुलेमानी को बनाएंगे। ये पूरे एक साजिश है, एक पूरा एक मामला है जो बरसों से चला आता जा रहा है और इसकी तस्दीक आप इस पिक्चर से आसानी के साथ देख सकते हैं कि कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। ये है पूरी कहानी। अब ये अगली तस्वीर देखिए, ये ज्यू सेटलमेंट की एक कड़ी है। जनवरी 2020 में डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रंप पीस प्लान के नाम से एक एग्रीमेंट साइन किया था और ये देखिए, ये उनके हस्ताक्षर दिख रहे हैं और ये डोनाल्ड ट्रंप हैं और ये बेंजामिन नेतन्याहू मुस्कुरा रहे हैं, Israel के प्रधानमंत्री हैं। और उनके बगल में जो ये शख्स दिख रहा है खड़ा हुआ, ये डोनाल्ड ट्रंप का दामाद है जिसका नाम है जैरेड कुशनर। ये यहूदी है असल में और इसकी जो बीवी है ये इवांका ट्रंप, ये इवाना ट्रंप की जो पत्नी, इसको पुरानी पत्नी है इवाना ट्रंप, उनसे जो बच्ची पैदा हुई थी इवांका ट्रंप, उससे इन्होंने इसकी शादी करा दी है और इवांका ट्रंप ने भी यहूदियत को कबूल कर लिया है, यानी वो भी यहूदी बन गई, उसका यहूदी दामाद तो पहले ही से था। तो जाहिर सी बात है इनकी हमदर्दी समझ में आ सकती है कि डोनाल्ड ट्रंप की हमदर्दी यहूदियों के ताल्लुक से कितनी हो सकती है। तो उनका ये प्लान था कि ये वेस्ट बैंक को वो एनेक्स कर लेंगे, यानी वो मिला लेंगे Israel में जो मुसलमानों का एरिया है, और कुछ कंडीशन के साथ उसको एनेक्स करेंगे। लेकिन इतना ज़्यादा प्रेशर पड़ गया कि उसको वो इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए और फाइनली एनेक्स नहीं कर पाए और मुसलमान अभी यहाँ रह रहे हैं। और ये गाज़ा स्ट्रिप है, आप ये देखिए, ये गाज़ा स्ट्रिप अभी मैंने आपको दिखाया। तो इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहूदी प्रधानमंत्री लगातार अपनी ज़मीन को बढ़ाता जा रहा है ग्रेटर Israel की तरफ, और जो भी अमेरिका के प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं वो उनकी मदद कर रहे होते हैं। हालांकि इस बार जो बाइडन उनकी मदद करने के मूड में नहीं है, लेकिन चूंकि अमेरिका की जो पॉलिटिक्स कुछ इसी तरीके की है कि वहाँ जो एवेंजलिकन्स हैं वो बहुत बड़ी संख्या में है अमेरिका में, तो एवेंजलिकन्स का अगर आपको वोट लेना है तो आपको प्रो यहूदी होना पड़ेगा।
तो यही वजह है कि जब रिपब्लिकन की सरकार आती है तो प्रो यहूदी बन जाते हैं, क्योंकि उन, उनको माना जाता है कि उनको यहूदियों का वोट ज़्यादा मिलता है। जैसे हमारे हिंदुस्तान में देख लीजिए, यहाँ भी ध्रुवीकरण होता है, वहाँ भी मज़हब के नाम पर ध्रुवीकरण होता है। आप आसानी के साथ इंडिया इंडिया के पॉलिटिक्स को समझ सकते हैं और अमेरिका के भी पॉलिटिक्स को आप आसानी के साथ समझ सकते हैं। तो ये समझ लीजिए कि क्यों अमेरिका के पॉलिटिक्स यहूदियों की तरफ ज़्यादा झुकी रहती है, उसका बेसिक कारण यही है, वहाँ वोट बैंक की राजनीति यहीं पर अमल दखल करती है। आपको पता होगा कि डेरेक शोविन के नाम से एक पुलिस अफसर था मिनेसोटा में, आ, उसने एक नील डाउन करके एक चौकनेट कर दिया था इस शख्स को और ये मर गया था। ये बोला था आई कांट ब्रीथ। तो उसके बाद में हरकत में आई पुलिस और पूरा प्रशासन हरकत में आ गया, यहाँ तक कि डेरेक शोविन को सज़ा दे दी गई। लेकिन दूसरी तस्वीर बिल्कुल ठीक उसी तरीके से है, यहाँ भी नील डाउन किया गया है, यहाँ भी चौकनेट किया गया है, लेकिन उसके बावजूद ये मुसलमान है और इसी वजह से इसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं गया। ये 4 मई 2021 की घटना है और ये 25 मई 2020 यानी लगभग लगभग एक साल पहले की ये घटना है। और इस एक साल पहले वाली घटना पे पूरी दुनिया एकदम हंगामा मचा दिया था। लगभग दो महीने तक पूरी अमेरिका में एहतजाज चल रहा था और पूरी दुनिया में एहतजाज हो रहा था। ये सिर्फ अमेरिका में नहीं, पूरी दुनिया में एहतजाज हो रहा था। लेकिन इस तस्वीर के बारे में शायद कोई जानता भी नहीं होगा कि ये भी कोई तस्वीर है। तो आप देख लीजिए कि दुनिया का दोगला चेहरा कैसा होता है, दुनिया अमीर और गरीब मज़हब के नाम पर किस तरीके से भेदभाव करती है, आप इन दोनों तस्वीरों में आसानी के साथ देख सकते हैं और समझ सकते हैं। इस अगली तस्वीर में मैं आपको फैसिज्म की घिनौनी तस्वीर दिखाने जा रहा हूँ। ये किसी ने कैरिकेचर बनाया है, आप ये देखिए, ये सिलेंडर इसमें सऊदी अरब का झंडा लगा हुआ है, क्योंकि सऊदी अरब से आपको पता है कि सऊदी अरब से सिलेंडर आया था, ऑक्सीजन सिलेंडर आया था, तो सऊदी अरब का ऑक्सीजन ले रहे हैं और कौन है ये? भगवा हैं, फासिस्ट हैं। और यहाँ पर लिखा हुआ है स्टैंड विद Israel. क्यों ये लिखा हुआ है? ये देखिए ट्रेंड चल रहा था ट्विटर पे, मैं वैसे नहीं बोल रहा हूँ। ये देखिए इंडिया स्टैंड विद Israel, हालांकि इंडिया स्टैंड विद पैलेस्टाइन भी चल रहा था, लेकिन ये भी ट्रेंड चल रहा था। अब देखिए कितना घिनौना मामला है, यानी अभी भी कुछ लोग इस देश में ऐसे लोग हैं कि उनको ये नहीं समझ में आ रहा है कि किसके साथ खड़ा होना चाहिए, किसके साथ नहीं खड़ा होना। हालांकि इनके खड़े होने ना या बैठने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी ये इनकी मानसिकता दर्शाती है कि ये कितने घिनौने लोग हैं, ये भगवा किस्म के ये जो पाखंडी हैं कि कितने घिनौने लोग हैं। ये अगर मुसलमानों के साथ जुल्म हो रहा है कहीं भी तो फिर उसके मुखालिफ के साथ खड़े हो जाएंगे, यानी मुसलमानों के साथ जुल्म करने वाले शख्स के साथ ये खड़े हो जाएंगे, चाहे वो कोई भी हो। लगे हाथों में भारतीय मीडिया की मैं पाखंडपना भी दिखा दूं और इसकी शरारत देख लीजिए कि इसने क्या लिखा है। Jerusalem में फ़िलिस्तीनी प्रदर्शनकारियों ने Israeli पुलिस पर फेंके पत्थर, कार्रवाई में एक लोग घायल। अभी देखिए, पहले इन लोगों ने पत्थर फेंका था या पहले पुलिस ने हमला किया था? जाहिर सी बात है, सब जानते हैं कि पहले पुलिस ने हमला किया था। यही वजह है कि पूरी दुनिया Israel को कंडेम कर रही है। और ये पेपर क्या लिख रहा है अमर उजाला, ये कह रहा है Jerusalem में फ़िलिस्तीनी प्रदर्शनियों ने Israeli पुलिस पर फेंके पत्थर, यानी इससे तो ये लग रहा है कि पहले इन्होंने पत्थर फेंके और जवाबी कार्रवाई में पुलिस ने कार्रवाई की थी, जबकि मामला उल्टा था, पहले पुलिस ने कार्रवाई की थी। लेकिन चूंकि ये संघी अखबार हैं, इनको क्या कह सकते हैं, ये सुधरने वाले लोग नहीं हैं। और आखिर में इस खुलेआम जुल्म और सितम को और नाइंसाफ़ी को देखते हुए गालिबन साहिर लुधियानवी ने कहा था कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा।